नमस्कार आप देख रहे हैं घमासान.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षा भानुप्री और आज हम बात करने जा रहे हैं सोनिया गांधी के बारे में एक औरत की जुबानी कभी सोनिया के जीवन को तो देखो कितना गर्याया गया, कितना कोसा गया, कितना शरापा गया. किस बात के लिए अपने जन्म भूमी के लिए जिस पे उसका कोई बस नहीं. राजीव गांधी से प्रेम विवा किया, क्या गलत किया? जवान देवर मराश सास को संभाला होगा, देवरानी को उसके बच्चों को भी अपने हस्बेंड को भी तब तक घरेलू जगड़ा वगड़ा भी नहीं था तो बड़ी बहु की जिम्मदारी भी निवाना ही पड़ी होगी 84 में सास की हत्या होई कितनी उमर रही होगी 35 या 40 साल फिर जीवन में जरा सुखाया तो पती के चीथड़े चीथड़े हो गए ऐसी भयानक मौत 50 की उमर से पहले ही दुनिया का सारा दुख देख लिया अब इंडिया की नंबर वन फैमिली में शादी हुई तो क्या करती यहां तो प्रधानी कोई नहीं छोड़ता उसे मान भी तो रखना था घर का वरना यही लोग उसके लिए गर्याते की अच्छा खासा परिवास नहीं दी गई और आज तक दी जा रही है मगर उसने आज तक किसी को पलट के जवाब दिया कभी जुबान गंदी की जिस इस्तर का बड़पन जिस इस्तर की सहन शीलता सबर और मर्यादा उसने निभाई किसी के बस की बात नहीं यहां तो जरा सा घड़ा भरा नहीं कि छलक लगता है प्रधान मंतरी पर छोड़ना अगर मामूली त्याग लगता है तो लोग अपने गिरेबान में जाक लें और फिर बोलें और नहीं तो राहुल को 2009 में तो आराम से प्रधान मंतरी बनवा सकती थी लेकिन मा बेटे दोनों ने इस मामले में सब्र रखा इतनी ट्रे अपनी बहु को कोई देशी पहनावा पहना के अपने हिसाब से खाना पीना करवा के दिखा दे तो जाने चूला अलग न हो जाए तो कहना उसने हिंदी सीखी यहां तो साउथ के नेता नहीं बोल पाते जो इसी देश के हैं तब भी उसकी बोली का मजाग बनाते हुए शर् पता नहीं क्या करें उससे तो उसका पीहर भी छूट गया हमको भले राजनीती नहीं आती लेकिन एक औरत की नज़र रखते हैं और औरत के दुख को जानते हैं अरे वो भी आदमी है सब्सक्राइब आच चैनल और प्रेस दे बेल आइकन फॉर मोर अपडेट्स